मैं आपसे बात करना चाहती हूँ आप मुझे मैं आपसे बहुत टाइम से मैं हमेशा सोचती थी कि यार आप जब भी बोलती है तो या तो किसी एक धर्म को उपर ठीक है अगर आपको लगता है आपने मेरी सारी वीडियो सुनी है एक दम अच्छे से ने इतना किसके पास अगर आपको आधा ग्यान होगा अगर आप मेरी आधी वीडियो देखेंगे तो अविसले आप मेरे खिलाफ अगेंस लेंगी कुछ करेंगी मैं आपको बात बता दू लोगों ने मेरे चहरा पता है क्या बनाया है मैं मैं जिहादियों के विरूद हूं मैं देश के जिहाद का बता है मेरे जहाद के नाम पर जीहाद का नाम दिया है कि जहाद को जिहाद का लोगों को कि तना बताप बता है आपने पैगंबर के द्वारा लिखी गई पुस्तक कुरान को पढ़ते हैं नहीं कुरान में भी गलत तरीके से जो चीज दिखाए गया आप लोग उसके जोड नहीं देते हैं मैं आप जिहाद का मतलब जानना चाहती है मैं आपको बताऊं अगर कोई हिंदू लड़की है उसके सामने कोई लड़का मुसलमान हिंदू बनके आता है और उसके बाद हमारी बहन को काड़ देता है जिहाद है मेरे या मेरी एक सेकेने सचे के अब माता को काड़ता है तो यहदी आंगर कोई व्यक्ति देश के टुक्डे टुक्डे करने की AEP जैसे ईजन्डे है जिहादी है जिहादी है आपने बोला जिहादी वह इंसान है जो कोई भी गलत काम करें तो आपने इसे कुरान से कैसे जोड़ दिया कि रहे लिखा है जिहाद का मतलब पुरान में क्या लिखा है अगर यहां पर आप मुझे प्रूफ करा दो कि आप मेरे से जैशिर राम बुरवाल दो मैं आपको बुला दो यह निवाएंगे सेकुलिर्जम नहीं बोल सकती नहीं बोल सकती इस देज में रहना है हिंदों सब्सक्राइब आपको राम को मानना आज जो सबसे ज्यादा बदनाम इस्लामिक लवज है जिसके बारे में सबसे ज्यादा गलत फहमी है आज वो है लवज जिहाद आज जिहाद के बारे में सबसे ज्यादा गलत फहमी है ना ही गैर मुसल्मानों को गलत फहमी है मीडिया के वज़े से कई मुसल्मानों को भी ग सिर्फ गैर मुसल्मान ने मुसल्मान भी अक्सर सोचने लगे कि अगर कोई भी जंग मुसल्मान लड़ता है चाहे अपने जाती फाइदे के लिए हो चाहे नाम के लिए हो चाहे पावर के लिए हो चाहे जमीन के लिए हो चाहे माल के लिए हो उसे कहते है जिहाद इसलाम में जिहाद के मानी यह नहीं कि कोई मुसल्मान जंग कर रहा है अपने खुद के फाइदे के लिए माल के लिए नाम के लिए शोरत के लिए जमीन के लिए जिहाद के सही मानी है वो आता है अर्बी लव्ज जहादा से जिसके मानी है जिद्दो जहद इंग्लिश में कहेंगे to strive or to struggle तो जिहाद के मानी है to strive or struggle जिहाद के मानी है जिद्दो जहद और इस्लामिक पसमन्जर में जियाद के मानी है कि अपने गलत फाइशों के खिलाफ जिद्दो जहद करना जियाद के मानी है कि माश्रे को बहतर बनाने के लिए जिद्दो जहद करना जियाद के मानी है कि सेल्फ डिफेंस में अपने आप को जंग के मैदान में बचाने के लिए जिद्व जहत करना है जियाद के मानी है कि जुल्म के खिलाफ जिद्व जहत करना है जियाद के मानी सिर्फ है जिद्व जहत विश्वाल के तूर पर, अगर एक तालिब इल्म, अपने एक्जाम में पास होने के लिए, जित्व जहत कर रहा है, उसे कहेंगे जिहाद, लोग को अक्सर गलत फहमी है, गैर मुसलमानों को नहीं, मुसलमानों को भी, कि जिहाद सिर्फ मुसलमानी कर सकता है, कि अपराण में कहीं आयते हैं, जिसमें अलए तरुमाते हैं, जिहाद कर रहे हैं, जित्तों जहत कर रहे हैं, को अपको निए अप प्सक्राइ दूआए, आपको अबादत करने के लिए उसकी अल्ला के इलावा जिसके बारे में आपको इल्म नहीं है अगर आपके वालदें जिद्व जहत कर रहे जिहात कर रहे आपको अबादत करने के लिए अल्ला के इलावा जिसका आपको इल्म नहीं तो आप उनका कहना मत मानो लेकिन फिर भी उनके साथ हुस्ने सलुक करो ये पेगाम फिर से दुराया है फिर अनकबुत में सुना नमर 29 आयत नमर 8 में एए इनसानों अपने वालदें के साथ अच्छा बढ़ताओ करो हुस्ने सलुक करो लेकिन अगर आपके वालदें आपके साथ जिद्वजहत करते है आपके साथ जिहाद करते है उसकी अबादत करने के लिए जो अल्ला के इलावा कोई और शक्स है जिसका आपको इल्म नहीं है तो आप उनका कहना मत मानो इन आयतों में हमें पता लगता है कि अल्ला सुबानावत ताला उनके बारे में जिकर कर रहा है गैर मुसल्मान वालदें के बारे में जो अपनी आउलाद से जित्व जहत करते है उनको फोस करते है अल्ला के इलावा किसी और की अबादत करने के लिए उनको फोस कर रहे है उनसे जबरदस्थी कर रहे है शिर करने पर इसको भी अल्ला ताला फर्माते है ये जिहाद है अल्ला ताला फर्माते है सुरह निसा में सुरह नमबर चार आएद नमबर चिएटर 76 मुमिन है वो जो जिद्व जहत करते हैं अल्ला के राम और वो लोग जो इमान के खिलाफ है वो लोग जिद्धो जैद करते हैं शैतान के इसे ये पता चलता है में इन आयतों के सरी है कि जिहाद मुसल्मान भी करते है गेर मुसलिम भी करते है लेकिन जब मुसल्मान सही तरीके से जिहाद करता है उसे कहते है जिहाद फी सबिलिल्ला जो इमान के खिलाफ जुद्दो जैद करता है उसे कहते है जिहाद फी सबिली शैतान अक्सर पुरान मजीद में जब जिहाद का जिकर होता है हम मानते हैं कि वो जिहाद फी सबिलिल्ला है लेकिन अगर पसे मंदर से पता चलता है कि वो जिहाद फिसबिल्ला नहीं है तो हम उसे कहते हैं जिहाद फिसबिल्ल शैतान ये लफ जिहाद उसका तरजुमा अकसर गैर मुसल्मान और कई सो कॉल्ड इस्लामिक स्कॉलर्स जब ने आपको इस्लामिक स्कॉलर्स के दिन वर्ट कामल वो जिहाद का तर्जुमा करते है holy war पाक जंग अर्बी में तर्जुमा करते होली war या पाक जंग अर्बी में होता है हर्ब मुकदसा आप पूरा कुरान मजीद पड़ लीजिए सारे हदीशे पड़ लीजिए कई भी पाक जंग, holy war और हर्बु मुकदसा कहाई ने गया है ये लफ होली वार सबसे पहली बार इस्तिमाल किया गया था क्रूसेडल्स के लिए इसाई जब अपना मजभ पहला रहे थे ताकत के बल पे तल्वार के बल पे लोग से जबरदस्ती इसायत कबूल करा रहे थे उस वक्त उसे कहते थे होली वार आज ये अलफाज होली वार इस्तिमाल किया जाता है मुसल्मानों के लिए बिलकुल बेबुनियाद है अगर हम जानना चाते है जिहाद की मानी क्या है जिहाद का मतलब क्या है हमें पढ़ना पढ़ेगा इस्लाम के उसूली किताब कुरान और सही हदीश जब कुरान मजीद पढ़ते हैं कुरान मजीद बना अल्ला तला फरमाते हैं सुरह हज में सुरान नमबर 22 आयत 78 एं मौमिनों जिहाद करो जिस तरीके से जिहाद करना चाहिए और अल्ला सुभाना और ताला ने आपके दीन को आसान बनाया है और इस दीन में आपके लिए कोई मुश्किलाथ नहीं पैदा की है अल्ला तला फरमाते हैं सुरह तोबा में सुरह नमबर 9 आयत 29 में वो लोग जो मुमिन हैं जो हिज्ड़त करते हैं अल्ला के लिए जिद्व जहत करते हैं अपनी टाकत के साथ अपने माल के साथ अपनी जान के साथ ये लोग है जो फला पाएंगे और आखरत में एक अजीम अजयर पाइने